दोस्तों, बीएड में एडमिशन के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है। अगर आपने अभी तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आज इसकी आखिरी तिथि है। आप सभी जल्दी से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करके कॉलेज चॉइस फिलिंग को भर सकते हैं। दोस्तों, अगर आज आप नहीं भरते हैं तो फिर इसके बाद आपको बीएड में एडमिशन के लिए मौका नहीं मिलने वाला है और इसी के आधार पे आपका 9 मई को फाइनल जो होगा फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी होगा, जिसमें आपको कॉलेज अलॉटमेंट किया जाएगा। साथ ही यहाँ पे एक न्यूज़ निकल के आ रही है स्पॉट काउंसलिंग के बारे में, तो इसकी भी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि सीटी बीएड का कॉलेज चुनने में रखे वरीयता का ध्यान, यानी कि आपको कौन सा कॉलेज को कहाँ पे रखना है इसका भी आपको ध्यान रखना है। मैं इस पे भी वीडियो पहले बना चुका हूँ, अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और लिखा हुआ कि आज आखिरी मौका है आपके पास। राज्य स्तरीय बीएड नामांकन प्रक्रिया यानी कि सीटी बीएड 2023 में चॉइस फिलिंग यानी कि कॉलेज चयन के लिए बुधवार को अंतिम मौका है, यानी कि आज अंतिम मौका है। अभ्यर्थियों के लिए यह पहला और अंतिम मौका है। इसके बाद चॉइस फिलिंग के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का मौका छात्र छात्राओं को नहीं मिलेगा। यही वजह है कि यह निर्देश जारी किए गए हैं कि जो भी कॉलेज अभ्यर्थी चुने वह सोच समझ कर चुने। अगर एक बार कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है तो फिर उन्हें कॉलेज बदलने का मौका नहीं दिया जाएगा। सीट छोड़ने के बाद वह सीट दूसरे अभ्यर्थी को अलॉट हो जाएगा। मान लीजिए फर्स्ट काउंसलिंग में जो आपको कॉलेज मिलेगा, अगर आप उसमें एडमिशन नहीं लेते हैं तो फिर वह कॉलेज दूसरे को अलॉट कर दिया जाएगा। अलॉटमेंट सीट पर अभ्यर्थी का कोई दावा नहीं रह जाएगा। इसके बाद उन्हें सीधा स्पॉट नामांकन में मौका मिलेगा। मान लीजिए आप फर्स्ट काउंसलिंग में या सेकेंड काउंसलिंग में आपको जो कॉलेज मिलता है आप उसको छोड़ देते हैं तो ठीक है, आप स्पॉट काउंसलिंग के लिए जा सकते हैं। आपका फर्स्ट सेकंड में जो कॉलेज आप छोड़ के जाएंगे, मिला हुआ कॉलेज, वह कॉलेज आपको दोबारा नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि स्पॉट राउंड में भाग लेना तो आप स्पॉट राउंड में भाग ले सकते हैं और अगर सीटें खाली रहेगी तो स्पॉट राउंड में आपका एडमिशन हो जाएगा। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि स्पॉट राउंड में सीटें खाली रहने पर ही होगा नामांकन। दो राउंड के बाद भी अगर कॉलेज में सीटें खाली रह गई है तो स्पॉट राउंड में अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। स्पॉट राउंड की प्रक्रिया 14 जून से लेकर 24 जून के बीच होगी, यानी कि यहाँ पे डेट भी आ गया है कि जो स्पॉट राउंड की प्रक्रिया होने वाली है वह 14 जून से लेकर 24 जून के बीच होने वाली है। खाली सीटों पर संबंधित कॉलेजों में अभ्यर्थी आवेदन करेंगे। इसके बाद कॉलेज मेरिट के आधार पर नामांकन लेंगे। वहाँ किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली रह गई है यह संबंधित कॉलेज अपने नोटिस बोर्ड पर चिपकाएंगे और फिर मेरिट लिस्ट जारी करेंगे और उसके बाद नामांकन होगा। वहीं एक जुलाई से आपकी कक्षाएं जो है शुरू हो जाएगी।
तो यहाँ पे यह बात क्लियर हो गया कि अब की बार भी स्पॉट काउंसलिंग होंगे। अगर फर्स्ट राउंड में जिसको कॉलेज नहीं मिलता है, सेकेंड राउंड में नहीं कॉलेज मिलता है, तो वह परेशान ना हो, उनको भी स्पॉट राउंड में मौका मिल सकता है। ठीक है, तो आपका यह क्लियर हो गया कि 14 से लेकर 24 जून के बीच में स्पॉट काउंसलिंग होगी। और अगर अभी तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, फॉर्म को फिलअप नहीं किए हैं, तो आप जितनी जल्दी हो सके ऑनलाइन फॉर्म को फिलअप कीजिए और रजिस्ट्रेशन अपना कीजिए और कॉलेज वाइज फिलिंग कीजिए। उसी के आधार पर 9 मई को आपका यहाँ पे फर्स्ट मेरिट लिस्ट निकल के आएगी। तो आप नहीं अगर किए हैं तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि आज रात 12 बजे तक ही आपका वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा रजिस्ट्रेशन के लिए। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।